जय श्री कृष्ण दोस्तों B.S sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में बताने जा रही हूँ कि जिन भी देखिए बहनों के अभी तक कोई संतान नहीं है या जिन पर कन्या संतान है या जिनकी कोख बंधी हुई या किसी भी वजह से या कोई दोष है तो जिसके कारण उनको संतान की प्राप्ति नहीं हो रही, तो इस उपाय को करने से निश्चित ही कैसा भी किया कराया होगा, कैसा भी दोष होगा, वह अवश्य ही दूर होगा। साथ ही आपको देखिए मन वांछित संतान की प्राप्ति होगी। दोस्तों, इस उपाय को आप जरूर करें, क्योंकि देखिए हर बारी मैंने बताया कि अगर आपका गर्भपात हो जाता है या आपको संतान की प्राप्ति नहीं होती तो उसका कारण देखिए मंगल होता है और शनि, और ये शनिवार का ही उपाय है। इसको आपको सात बार कंटिन्यू करना है। और दोस्तों जैसा उपाय बताया जाता है सेम ऐसे ही किया करें, और ऐसी कोई वस्तु नहीं होती जो आपको ना मिले। देखिए अगर आप कोशिश ही नहीं करेंगे और फिर कहेंगे मैम इसकी जगह दूसरी चीज़ ले लें, तो फिर उसमें इतना लाभ नहीं मिलता। इसीलिए देखिए जब भी मैं कोई वीडियो बताती हूँ या कोई उपाय बताती हूँ तो आपको जैसे बताया वैसे ही किया करें। दोस्तों उसकी जानकारी देने से पहले जो पहली बार मेरी वीडियो को देख रहे हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन को दबा दें, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों जो भी देखिए मेरे उपाय होते हैं वो पाठ पूजा से संबंधित होते हैं, और ऐसा कोई किसी को ना नुकसान पहुंचता है, और देखिए पाठ पूजा से आपको भी लाभ ही मिलेगा, कोई आपका नुकसान नहीं है। देखिए ईश्वर पर आस्था हो तभी आप इन उपायों को करा करें। अगर आप इन मतलब अगर ईश्वर को ही नहीं मानते तो फिर आपको उपाय करने का कोई लाभ नहीं मिलता। तो दोस्तों अपनी आस्था रखें, विश्वास रखें, उसके बाद ही करें। देखिए आपको पहले से ही मन में शंका होती है तो फिर उसमें आपको फिर सफलता नहीं मिलती। जब आप पूरा आंख बंद करके विश्वास करके नहीं हम इसको करेंगे तो हमें लाभ मिलेगा ही, ये सोच के जब करते हैं ना तो आपको उसमें बहुत अधिक हंड्रेड परसेंट आपको मतलब उस उपाय का फल मिलता है। तो दोस्तों आप इस उपाय को पूरे श्रद्धा विश्वास से करें। दोस्तों इस उपाय को देखिए शनिवार के दिन करना है और लगातार सात शनिवार करना है। और दोस्तों इसके लिए जो वस्तु आपको चाहिए पहले मैं उसकी जानकारी दे रही हूँ। देखिए आपको एक लाल कपड़ा लेना है, आप आधा मीटर कोई भी नया कपड़ा ले लें, उसके सात टुकड़े छोटे छोटे टुकड़े बना लीजिए। एक टुकड़ा आपको हर शनिवार को लेके जाना है। तो एक लाल कपड़ा हो गया, साथ में देखिए एक आटे का दीपक घर से ही बना के ले जाना है। और इस उपाय को देखिए सूर्यास्त के बाद करना है। जब सूर्य अस्त हो जाते हैं तो उसके बाद आप सूर्यास्त के बाद जब कभी भी कर सकते हैं। और इसका उपाय देखिए पीपल के पेड़ के नीचे ही करना है। तो आप कोई भी पीपल का पेड़ हो, चाहे आपके घर के आसपास हो, तो वहाँ पर भी कर सकते हैं, नहीं तो आप किसी मंदिर के पूजा के ही पीपल पे आपको उपाय करना है। इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें। साथ ही दोस्तों देखिए आपको अपनी मनोकामना लिखने के लिए स्याही, लाल कलर का पेन या सिंदूर से अगर लिख सकते हैं तो, नहीं तो आप कोई भी लाल कलर का स्केच पेन लेकर जाएं। और साथ ही आपको देखिए मैंने बताई दिया लाल कपड़ा और साथ में आटे का दीपक, और आटे दीपक में आपको या तो तिल का तेल डालना है, अगर हो सके तो गाय का घी लें, तो बहुत ही आपको मतलब पूर्ण फल मिलेगा। अगर पॉसिबल हो तो गाय का घी लें। और लिखने के लिए पेन मैंने बता ही दिया है।
दोस्तों, आपको देखिए सूर्यास्त के बाद किसी भी मंदिर में जाए जहाँ पर पीपल का पेड़ है, वहाँ पर आपको ना वहाँ पर दीपक जलाना है। सबसे पहले आपको दीपक जलाना है, वहाँ बैठकर हनुमान चालीसा का पाठ करना है। ये कर लिया। उसके बाद देखिए पीपल के ही पेड़ के पत्ते पर आपको वो पत्ता तोड़ना नहीं है, पीपल से ही जुड़ा हुआ होना चाहिए, वो डाली जुड़ी हुई होनी चाहिए। किसी भी पत्ते पर आप अपनी मनोकामना, चाहे संतान की है, चाहे पुत्र संतान की है, या कोख बंधन खोलने के लिए है, या मतलब अगर आपको देखिए संतान नहीं हो रही तो संतान की इच्छा लिखें सिर्फ कि हे प्रभु मुझे संतान की प्राप्ति हो जाए। अगर पुत्र की कामना है तो पुत्र की कामना करके लिखें। और उसी पत्ते की जो डंडी होती है, डाली होती है, उसी पर आपको सात बार कलावा लपेटना है। ढीला ढीला सा आराम से आप उसी पत्ते की जो जुड़ी हुई डंडी होती है, पत्ते की डाली पर या उस पर आपको कलावा लपेटना है। ये आपने कर दिया। उसके बाद कलावा सात बार लपेटने के बाद आपको कलावा तोड़ लेना है और उसी कलावे को अपने बाएं हाथ में आपको सात बार कलावा लपेटना है। देखिए पहले आपको डाली पे लपेटना है, उसके बाद अपने हाथ में लपेटना है, उसके बाद आपको इस मंत्र का उस पत्ते को मतलब टच करके, स्पर्श करके या पकड़ के आपको इस मंत्र का उच्चारण करना है। ओम हुम फट स्वाहा, ओम हुम फट स्वाहा, ओम ह्रीम फट स्वाहा। तो इस मंत्र का आपको सात बार ही उच्चारण करना है। ये करने के बाद आपको देखिए पीपल के पेड़ के नीचे ही बैठकर अपनी प्रार्थना बोलनी है। और साथ में देखिए जो आप लाल कपड़ा ले गए हैं उसमें आपको एक चुटकी जो पीपल के पेड़ की जो मिट्टी होती है ना, उसको उस कपड़े में बांध लेना है। मतलब एक चुटकी उस कपड़े में बांध के आप अपने घर ले आए, अपने घर के मंदिर में रख सकते हैं, मतलब अपने पास रखना है आपको। आपको ऐसा सात शनिवार करना है। देखिए हर शनिवार को आप जाना है और जो वो पोटली है जो मिट्टी की, आपको वापस लेके जाना है और मतलब उस पेड़ के नीचे ही चढ़ा देना है। जब आप दूसरा ले रहे होंगे तो आप उसको रख दें पहले वाली पोटली को। और जब दूसरे शनिवार जाए तो ऐसे ही आपको देखिए पीपल के पेड़ के नीचे दीपक जला के हनुमान चालीसा का पाठ करना है। और जब दोबारा आपको अपनी मनोकामना लिखनी है तो दूसरे पत्ते पे लिखनी है, उसी पत्ते पे नहीं लिखना है और ना ही पत्ते को तोड़ना है। दूसरी डाली का दूसरा पत्ता ले लें, मतलब कोई दूसरा पत्ता ले लें, उसमें अपनी मनोकामना लिख दे, लाल पेन या स्याही से या स्केच कलर ले जाए और सात बार उसमें कलावा लपेट के अपने हाथ में जो आपने पहले कलावा लपेटा है उसको उतार के वहीं रख दे पीपल के पेड़ के ही नीचे। और दोबारा आपको कलावा अपने हाथ में मतलब बांधना है सात बारी और फिर से आपको उस पत्ते को स्पर्श करके ओम ह्रीं फट स्वाहा, इस मंत्र का आपको सात बार उच्चारण करना है। और जो आप मिट्टी की पोटली पहले बना के ले गए थे, उसको भी आपको पीपल पर चढ़ा देना है और दोबारा दूसरे कपड़े पर आपको एक चुटकी मिट्टी रखकर अपने घर पे, मंदिर पे रख सकते हैं, अपने पास रखना है। दोस्तों, ऐसा ना आपको सात शनिवार करना है और जो आखिरी शनिवार है, आपको अपने हाथ में वो कलावा बाँध के ही रखना है और जो आखिरी बार जो मिट्टी लेके जाएँगे, उसको आपको अपने पास ही रखना है। जब दोस्तों आपकी मनोकामना पूरी हो जाए तो पीपल का धन्यवाद करें और वहीं पर अपना कलावा और वो जो लास्ट जो मिट्टी आप पोटली बना के आपने अपने पास रखी है, उसको वहाँ पर मतलब रख दें और कुछ मीठा अवश्य ही चढ़ाएँ और धन्यवाद करें। दोस्तों, ये अगर आपने सात शनिवार कर लिया ना, निश्चित ही आपको देखिए अगर संतान नहीं हो रही कई सालों से, अगर कोई ग्रह दोष होता है वो भी दूर होता है, कोख बंधी हुई है तो वो भी इससे दूर हो जाएगा और आपको संतान की प्राप्ति अवश्य ही होगी। दोस्तों, इस उपाय को आप पूरे श्रद्धा विश्वास से करें, तभी आपको लाभ मिलेगा। और जब आपको संतान की प्राप्ति हो जाए तो उसको धन्यवाद करें, कुछ मीठा अवश्य ही चढ़ा दें पीपल पर और जो आखिरी में जो मिट्टी रखी थी उसको भी और अपने हाथ में जो कलावा आपने बांधा हुआ है उसको भी वहाँ पर चढ़ा दें। दोस्तों, इतने करने मात्र से ही आपको देखिए संतान की प्राप्ति अवश्य ही होगी। और कोशिश करें दोस्तों, शनिवार और मंगलवार के जो भी मैं उपाय बताती हूँ आप ज़रूर करा करें, क्योंकि देखिए जब भी संतान प्राप्ति में कोई रुकावट आती है तो इन्हीं ग्रहों के कारण आती है। इसीलिए मैं कहती हूँ शनिवार और आ, मतलब मंगलवार के दिन लाल वस्तु का दान अवश्य ही करा करें। शनिवार के दिन आपको जो भी उपाय बताए जाते हैं संतान प्राप्ति के लिए उनको आप अवश्य ही करा करें, तो आपको सौ परसेंट संतान की प्राप्ति होगी, मन वांछित संतान की प्राप्ति अवश्य ही होगी। दोस्तों, अगर आपको फिर भी कुछ समझ ना आया तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको हमारी जानकारी, हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक अवश्य करा करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।